हेलो गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। चलिए देखते हैं। अवधी बोली संबंधित है पूर्वी हिंदी से। खड़ी बोली गद्य के जनक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। धुलाई वाली किस विधा की रचना है? कहानी। इंदुमती कहानी के लेखक हैं किशोरीलाल गोस्वामी। भारतेंदु युग के लेखक हैं अंबिका दत्त व्यास, बालकृष्ण भट्ट। भवानी रूप किस लकार एवं पुरुष से संबंधित है? तो लोट लकार उत्तम पुरुष से संबंधित है। चौराहा एवं नवरात्रि में समास बताइए। तो जहाँ भी संख्यावाची आपको दिखे वहाँ पे आप द्विगु समास लगा सकते हैं। गेहूँ एवं चिड़िया का तत्सम रूप है तो गेहूँ का तत्सम रूप गोधूम होता है और चिड़िया को चटका या चटिका कहते हैं। वीर रस का स्थायी भाव लिखिए तो उत्साह होता है। सुदामा चरित्र के रचनाकार कौन है? तो नरोत्तम दास हैं। मेरा परिवार किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की। अपनी खबर किसकी आत्मकथा है? पांडे बेचन शर्मा उग्र की। भक्ति काल के प्रेमाश्रयी शाखा के कवि का नाम बताइए। मंझन। भक्ति काल का समय बताइए तो 1375 से 1700 ईस्वी तक। आस्तिक का विलोम नास्तिक होता है। अधिकरण कारक संबंधित है सप्तमी विभक्ति से। एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का अर्थ है आवश्यकता से अधिक मांग। महादेवी वर्मा का जीवन काल है 1907 से उन्नीस सौ सत्तासी, अर्थात 1907 में जन्म हुआ था, उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में मृत्यु। नए मेहमान एकांकी के लेखक हैं उदय शंकर भट्ट। आदिकाल की भाषा है तो आदिकाल की भाषा डिंगल एवं पिंगल दोनों हैं। कमल के पर्यायवाची शब्द हैं अरविंद, जलज, पंकज, राजीव, तोयज। यहाँ ध्यान रखिएगा जलज कमल का पर्यायवाची है और अगर यहाँ जलद आ जाए तो वो बादल का पर्यायवाची हो जाएगा। दोहा छंद के विषम चरणों में मात्राएं होती हैं तो तेरह तेरह। विषम अर्थात पहले और तीसरे चरण में अगर पूछा जाए तो तेरह तेरह और सम चरणों अर्थात दूसरे और चौथे में पूछा जाएगा तो ग्यारह ग्यारह। और दोहा छंद का ठीक विपरीत अगर पूछा जाए तो आप कह सकते हैं कि सोरठा छंद होता है। अनुप्रास अलंकार में कॉमा आपको डैश दिया गया होती है तो अनुप्रास अलंकार में वर्णों की आवृत्ति होती है, जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में। यह उदाहरण अगर पूछा जाए किस अलंकार का है तो कह सकते हैं अनुप्रास अलंकार का, क्योंकि इसमें च वर्ण की आवृत्ति हो रही है। रस का अभिप्राय क्या होता है, अर्थात आपसे पूछा जा रहा है कि रस का अर्थ क्या है तो आनंद, प्रसन्नता एवं खुशी होता है। हमें पढ़ना चाहिए का संस्कृत अनुवाद होगा तो वयम पठेम। रामः कस्मिन् वंशे उत्पन्नः आसीत्? इक्ष्वाकु वंशे। स्वान का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो स्वान का पर्यायवाची शब्द है शुनक, कुकर और भाषक। उम्मीद है आपको ये प्रश्न पसंद आएंगे, तैयारी कर लीजिएगा। जय हिंद।